हेलो दोस्तों, सुबा से लेके साम तक स्मार्टफोन यूज़ करना क्या आपके हैबिट है? क्या आप जानते हैं कि स्मार्टफोन स्क्रीन हमारे आई और हमारे नीन्द के लिए बहुत ही हानी करे खे? स्क्रीन का ब्लू लाइट हमारे नैचरल सारकर्टियन रिद्म को बिगट देता है और नीन में दिक्कत होता है आई की मेलाटोनिन रिशेप्टर नैरो बैंड की ये ब्लू लाइट से बहुत ही सेंसिटिव है और इसके वज़ा से मेलाटोनिन प्रोडक्शन घट जाता है और हमारी बॉडी का रीजेनरेशन कंट्रोल करता है। स्टाडी से पता चला है, एक एवरेज इंसान जो रोज सोने से पहले घंटों स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, उसका लगभग एक घंटा नींद कम हो जाते हैं। और आप खुद के बाद छोड़िये, क्या आपने कभी सोचा है कि रात को जब आप स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, तब आपकी आसपास की लोग को क्या प्रॉब्लेम और क्या दिक्कत होता है। स्मार्टफोन यूज़ तो कम निए किया जा सकता। तो इस प्रॉब्लेम का सॉल्यूशन क्या है। दो ही सॉल्यूशन है, एक है ब्राइटनेस घटा देना और ब्लू लाइट एमिशन घटा देना। अब brightness के बारे में बोलू, तो एक level के नीचे, ये देखे, मेरा फोन, एक level के नीचे brightness तो नहीं घटता, एक certain level के नीचे brightness को घटाना संभब नहीं है, और blue light घटाने का कोई option ही नहीं है, तो इसी problem का solution मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो इसके लिए जो करना है, आप प्ले स्टोर में चाहिए, और वहाँ पर सार्च कीजिए, night screen, A-C-R-W-E-N, night screen, ठीक है, ये एक ये जो एप है, उपर के जाब जो फर्स्ट एप है, ये बहुत ही एक छोटा एप है, बहुत ही straightforward एप है, इसे आप इंस्टल कर लीजिए, ये एप आपकी ये जो प्रॉब्लेम एक दम तुरंट सल्व कर देगा, इस एप को आप उपन कर लीजिए, मैं इसे उपन कर रहा हूँ, ये देखे, ये जस्ट एक छोटा सा एप है, जो स्क्रीन के उपर एक जस्ट एक स्लाइडर देता है, इसके लिए इसे काम करने के लि तो ये जो ये ही इसका एप का जो इंटर्वेस है, एक छोटा सा स्लाइडर है, ये जो आपके फून का जो ब्राइडनेस है, जो स्टेंडर ब्राइडनेस है, उसके भी नीचे ये डिस्प्ले को और भी दिम करता है, और बहुत ही छोटा एप है, बहुत ही स्टेट फॉरड और blue light emission के लिए आपको इसके settings पर जाना पड़ेगा और या पर दिखिए blue light filter ये ज आप option है इसे आप अन कर दिजिए तो blue light filter on हो जाएगा मतलब एक फिल्टर के दोवारे इसे ब्लू लाइट एमिशन को घटा देगा और आई के उपर स्ट्रेंड कम पड़ेगा और हमारे जो स्मार्टफोन यूज करने से जो प्रॉब्लेम है वो थोड़ा तो कम जरूर होगा और यह जो टीम फिचर से इसके लिए जो दूस्रे का प्रॉब्लेम वो भी घट जाएगा और खुदका नियुका प्रॉब्लेम वो भी कम हो जाएगा तो इस app को close करने के लिए आप notification में जाएए और यहाँ cross दे दीजे तो यह app close हो जाएगा तो आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो एक like देना मत भूलिए और हमारे चैनल पे subscribe जरूर कीजिए तो आज के लिए इतना ही टाटा अगले वीडियो में फिर मिलते हैं